नौर्थ इसका कल्चर, यहां का यंग टैलेंट और यहां के रिसोर्सिज, नौर्थ इसके ही काम आए, इसके लिए हमने काम शुरू किया है। इसलिए हमारा यह प्रयास है कि दिल की दूरियां भी मिटे और दिल्ली से दूरी भी कम हो। हमने दिल्ली को भी कनेक्ट किया है और बहतर इन्फरासेक्टर से गावों शेहरों को भी आपस मैं कनेक्ट किया है। बीते नव वर्षों में दर्जनों बार मैं खूद आपके बीच आया हूँ। केंद्र सरकार के मंत्री भी यहां बार बार आते हैं। यहां के प्रसिद्ध हरनिबल फेस्टिवल की रोनक मैं कभी नहीं भूल सकता। मुझे इस बात की खुशी है कि दिलों की दूरिया मिटाने में नागालेंड बीजेपी की टीम भी बहुत ही अच्छा काम कर रही है। यहां के हमारे बीजेपी प्रसिडेंट तीम जन इमना की बातें आज पुरा देश सुनता है, मजा लेता है। डिजिटल प्रेट्फरम पर विन नागालेंड और नौर्सिस को शांदार तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सोचल मीडिया में उनको हमेशा देखने का तो कोशिज करता हूँ। आज आज भारत के इतिहास में नागालेंड को पहली राजसबा MP देने का आवसर भी NDA कोई मिला है। फांगनों कोयंक जी आज देश की सवसद में नागालेंड की बेहनों बेटियों के टैलेंट और कैपेबिलिटी को रिप्रेजेंट कर रही है। इसके अलावा ये महिलाओं को सम्मान देने वाले नागा कल्चर का भी सम्मान है। तो आप सुन रहे थे प्रधानमंत्री मोधी को सुन रहे थे, प्रधानमंत्री मोधी बता रहे थे किस तरह से नागालेंड में विकास हुआ है, किस तरह से नागालेंड में सरकार की ओर जो योजना है, वो पहुँच रहे हैं। नागा कल्चर का भी सम्मान है ये रानी गाइडिनल्यू के प्रती भी हमारी सच्ची सर्धांजली है और ये मेरा सवभाग्य है कि मुझे गुजरात में रानी गाइडिनल्यू जी का स्वागत करने का सवभाग्य मिला था जब मैं राजनितिक जीवन में नहीं था, मैं सामाजीक जीवन में काम करता था। साथ क्यों? आप सभी ने मेरा मन की बात कारकम जरूर सुना होगा, मैं मन की बात में भी नागा लेंड की अक्षर चर्चा करता रहता हूं नागा कल्चर, क्राप, नागा लाइस्टाइल और यहां का मुजिक को प्रमोट करने वाली लीडी क्रोयू संस्ता के बारे में मैंने मन की बात में भी विस्तार चे बात की थी